अब हम लोग बात करने वाले हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल के बारे में। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, ठीक है, क्या होता है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल? लाइक, uh, यहाँ पर एक मास है, समझो कैपिटल एम, हम्म, और हमें क्या करना है, इन्फिनिटी पर, इन्फिनिटी पर से एक यूनिट मास को, ठीक है, वन के जी मास, यूनिट मास यानी वन के जी मास को उठा करके इसके फील्ड में लेके आना है इस पॉइंट पे सपोज, जो कि यहाँ से कितनी दूरी पर है, आर डिस्टेंस पर है, ठीक है। इस मास को उठा करके, इस मास को उठा करके यहाँ पे लाना है, ठीक है। तो ऐसा करने में, ठीक है, ऐसा करने में एक्सटर्नल एजेंट को, ठीक है, कितना वर्क डन करना पड़ेगा, that is called gravitational potential, ठीक है। Amount of work done required, okay, amount of work done required to bring a unit mass from infinity to any point in the field, क्या कहलाता है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल कहलाता है। तो मान लो ये मास स्मॉल एम होता, ठीक है, और यहाँ तक लाने में उस पर कितना काम करना पड़ता, डब्ल्यू काम करना पड़ता। तो जैसा कि मैंने बोला एम के जी पर आपको कितना काम करना पड़ रहा है बेटा, डब्ल्यू जूल करना पड़ रहा है। तो वन के जी पर कितना करना पड़ता, डब्ल्यू बाई एम, है ना। और वन के जी पर जो आपको एक्सटर्नली काम करना पड़ता है वही क्या कहलाता है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल कहलाता है, ठीक है। तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या हो जाता है, work done per unit mass. तो इसका यूनिट क्या हो जाएगा बेटा, जूल पर केजी। डायमेंशनल फॉर्मूला क्या हो जाएगा, M L square T minus two upon क्या, एम। तो एम और एम कैंसिल हो जाएगा बेटा, क्या बचेगा, L square T minus two. ये आपका डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया। कैसी क्वांटिटी होती है, स्केलर होती है, ठीक है। कैसी क्वांटिटी होती है, स्केलर क्वांटिटी होती है, ठीक है। अच्छा, अब अगर इसको आप ग्रेविटेशनल फील्ड यहाँ तक की बात, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल यहाँ तक की बातें समझ में आ गई। अब अगर मान लो मुझे चाहिए gravitational potential due to, gravitational potential due to a point mass, point mass की वजह से मुझे चाहिए, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला होता है बेटा कैपिटल जी, आप डिराइव कर सकते हो सिमिलर वे में, sorry, V equals to minus G M by R, कितना होता है, minus G M by R. ये होता है आपका ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का formula due to a point mass. आ रही बात समझ में अच्छे से बेटा आप लोगों को, क्लियर है?
अब देखो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल देखो एक पॉइंट मास की वजह से इतना आया, अगर बहुत सारे हो तो, है ना, फिर क्या करेंगे, क्लियर है। तो बहुत सारे हैं तो भाई हर एक का एक एक का निकाल करके हम उसको क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, है कि नहीं, क्लियर है। तो चलो हम बात कर लेते हैं कि अगर अधिक हुए तो क्या करेंगे। इसको इरेज कर देते हैं। Gravitational potential, gravitational potential due to many particle system, many particle system, ठीक है, मेनी पार्टिकल सिस्टम। तो इसमें आपको मान लो कि एक है भाई एम वन, एक है मान लो एम टू, एक है मान लो एम थ्री एंड इसी तरीके से है, और इस पॉइंट पर मुझे पोटेंशियल निकालना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे बेटा, हर एक के कारण यहाँ पर पोटेंशियल निकाल लेंगे, तो टोटल जो पोटेंशियल होगा, है ना, हर एक की वजह से जो पोटेंशियल आएगा उसको सम कर लेंगे। अब चूंकि ये स्केलर है तो ये तो सीधा सीधा ही सम होगा, है ना, तो माइनस जी, है ना, अगर एम वन है तो M one by R one, दूसरा क्या हो जाएगा बेटा, G M two by R two, तीसरा क्या हो जाएगा, G M three by R three, and इस तरीके से आप इसको ऐड करते चले जाओगे, आपको क्या मिल जाएगा, gravitational potential due to many particle system मिल जाएगा, ठीक है। आगे बात अच्छे से समझ में। अब हम बात करेंगे बेटा, अगर मान लो हमें पोटेंशियल निकालना है ड्यू टू, अ, क्या बोलते हैं, अ, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, डिस्ट्रीब्यूटेड मास सिस्टम की वजह से, ठीक है, क्लियर है मेरी बात, किसकी वजह से, किसकी वजह से, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड मास सिस्टम की वजह से। Gravitational potential due to uniformly distributed mass, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे कि हम ले लेते हैं एक, एक हमने ले लिया स्फेयर, ठीक है, कैसा ले लिया, हॉलो स्फेयर, हॉलो स्फेयर, ठीक है। हॉलो स्फेयर के केस में क्या होता है कि ये है मान लो, इसका रेडियस क्या है? कैपिटल आर है, है ना बेटे। तो अगेन इसमें क्या होगा, तीन केसेस होंगे। केस वन, आप एक क्या ले लोगे, आर लेस देन आर, यानी इंटरनल किसी पॉइंट के लिए, ठीक है, इंटरनल किसी पॉइंट के लिए, जैसे कि इस पॉइंट पे निकालना है, ठीक है, तो ये आपका आर हो गया। तो इस केस में इंटरनल पॉइंट पर जो पोटेंशियल होता है, ठीक है, we inside जो होता है वो इक्वल टू होता है we surface के, ठीक है, किसके बराबर होता है, we surface के। तो चलो देख लेते हैं we surface क्या होता है। तो उसके लिए केस टू देखना पड़ेगा। Case two, R equals to R के लिए, ठीक है, तो वहाँ पर आपका होता है V surface equals to minus G capital M upon R, ठीक है, ये सरफेस पे होता है। तो जो सरफेस पे होता है वही इनसाइड में ही होता है, इनसाइड में भी होता है, मतलब सरफेस से लेकर के अंदर में हर एक जगह पोटेंशियल क्या होता है, सेम होता है, सिमिलर होता है। तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा बेटा, minus G M by R हो जाएगा। Case three, case three outside R greater than R के लिए क्या हो जाएगा, V outside minus G capital M upon small R, this time क्या हो जाएगा, स्मॉल are हो जाएगा, ठीक है बेटे। तो अगेन मीनिंग क्या हुआ इसका, यही हुआ कि अगर आपको बाहर में कहीं पर निकालना है तो आप उसको पॉइंट मास की तरह कॉन्सेंट्रेटेड यहाँ सेंटर पर कॉन्सेंट्रेट मान के बना सकते हो, ठीक है। ये हो गया बात हॉलो स्फीयर की। अब अगर मान लो हमने इसका डायग्राम बनाया, ठीक है, कि इसका वेरिएशन कैसा है पोटेंशियल का, हॉलो स्फीयर के केस की बात कर रहे हैं कि पोटेंशियल का वेरिएशन कैसा है वी और आर के बीच में। देखो अगर सिर्फ आप डायग्राम, अ, सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हो तो आप इस तरीके से ले सकते हो, है ना, पॉजिटिव ले सकते हो। तो आपने क्या देखा, आर इक्वल्स टू आर तक क्या है, आर इक्वल्स टू आर तक कांस्टेंट है, कितना, minus G M by R. फिर इसके बाद क्या होता है, minus G M by small R, sorry मैं इसका सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूँ ना, तो इसको हटा दो, ठीक है। तो बाकी क्या होगा फिर ऐसे घटने लगेगा, हाँ, इधर क्या हो जाएगा, G M by small R. अगर माइनस के साथ करोगे तो एक ऑप्शन इस तरीके से भी हो सकता है, वी और आर के बीच में, ठीक है। तो फिर क्या होगा, यहाँ पर माइनस आएगा, माइनस भी कंसीडर करना है, तो minus G M by R ऐसा हो जाएगा, पहले क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, एंड then क्या होगा, देन क्या होगा, ये इस तरीके से है ना इन्फिनिटी तक जाके जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का ग्राफ बिटवीन वर्सेस आर, है ना। चलो अब बात करते हैं हम अगर सॉलिड स्फीयर होता, Solid sphere, solid sphere. Again इसमें तीन केस ले सकते हैं बेटा, केस वन, केस वन, अ, चलो मैं पहले आउटसाइड ले लेता हूँ। Outside R greater than R के लिए v इक्वल्स टू, इसमें आपको पॉइंट मास की तरह ट्रीट करना है तो minus G capital M by small R हो जाएगा। केस टू सरफेस के लिए, सरफेस, ठीक है, आर इक्वल्स टू क्या हो गया, कैपिटल आर हो गया, v इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, minus capital G capital M by capital R हो जाएगा। केस थ्री, केस थ्री ये किसका क्या हो जाएगा, v, uh, इनसाइड, v इनसाइड यानी आर लेस देन आर के लिए, ठीक है। इसका क्या हो जाता है, v equals to minus G M by two R cube three R square minus R square. ये होता है आपका किसके लिए, इनसाइड पॉइंट के लिए। क्लियर? अगर इसका डायग्राम बनाना चाहते हो, ग्राफ बनाना चाहते हो, देन कैसे करोगे? अगर साइन के साथ बनाना चाहते हो तो यहाँ देखो एक चीज कर सकते हो आप कि अगर, अगर हमने मान लो सेंटर पे निकालना चाहा, ठीक है, सेंटर पर क्या हो जाएगा, वी सेंटर, तो सेंटर पर ये जो आर है वो जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा तो क्या बचेगा, थ्री आर स्क्वायर, एक आर स्क्वायर कट जाएगा तो क्या बचेगा, minus three G M by two R. Centre पर क्या होता है, minus three G M by two R, ठीक। तो।
हेलो हाँ सर। हेलो हाँ सर बोलिए। आ गए? हाँ हो गया, लग गया। हाँ आ गया। ठीक।